तो है लो गाइज मैं हो दिनेश और सौगत करता हूं आपका फिरस अपने एक नए वीडियो में और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके शपनों के बारे वैसे यह वीडियो को मोटिवेशन वाला नहीं है कि इसमें आपको मैं प्रेट करूँगा वह आप सपने सब्सक्राइब करें आज की वीडियो में हम साइंटिफिक रूप से बताएंगे कि आखिर शपने क्या होते हैं तो चलिए सुरू करते हैं तो भाई मैं आपको बता दूं कि मेरे दिमाग में ऐसे बहुत सारे कुश्चन है जो अब हम सपने क्यों देखते हैं आखिर सपने प्रत्क्रिया की रहरी में तो चलिए आज की वीडियो में हम ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब को देने वाले हैं नोड्시고 से बाति हैं और कर दो हमें आपको अनृट बदा दूं की सफना का सूने कही भागे जब हम अपनी sleeping की थर्ड स्टेज में पहुँशते हैं तब यह सपने देखने की प्रक्रिया चालू हो जाती है और यह sleeping की प्रतिक्रिया की एक ही प्रक्रिया हैं वैसे तो कुछ सांटिस्ट यह मानते हैं लेकिन हमारे देश में या फिर पूरे वर्ड में बहुत स सारे सांटिस्ट और ह्सका अपना अलग मत यह मानते हैं जब हम किसी चीज की फामिक इच्छा करते हैं तो किसी चीज की में होती है और यहseland करण हमारे माइंड होता है वो सामक्र затुद में होता है और वो जी हमारे दिमाघ में फिरती रहती है जिसे हम सपने देख ने हैं और दूसरा का देज के साइको ठेापी का भी पार्ड मांते हैं कि जब हमारे दिमाख और सरीर की बीच में अवेगों के सिगनल की भरमार हो जाती है तब हम सपने देखने की प्रोशेस को तयार करते हैं वह सपने देखना ए मुझे तो लगता है कि बहुत सारे लोग ज़रूर सपने देखते होंगे कहीं कहीं बार तो सपने बहुत अच्छे हो जाते हैं लेकिन कहीं कहीं बार ऐसे सपने होते हैं जो कि बहुत अरावने होते हैं अगर वो रियल लाइफ में हो जाए वो पूरे जिंदगी बदर जाती है जैसे कि आप लोग कभी कभी सपने देकर उठते हैं तो आप इतना भेंकर डर जाते हैं कुछ कहने को नहीं जै आपको बात बता दूँ कि अगर आपको सपने याद रहते हैं तो वो आपके हिल्थ की एक कारण भी बन सकते हैं जिससे आपकी कई सारी हिल्थ सबस्क्राइब करें और अपने एक सब्सक्राइब देखिए सब्सक्राइब करते हैं शपने देखने में कोई परिशानी नहीं होने वाली है इसमें अपनी एक diviner तरी वर्ड थ्यार करते हैं और अगर आप सपने देखते हैं तो आप उस चीज को करने की कोशिश भी करते हैं इसलिए सपने देखने में कोई गुरा ही नहीं है आप लोग अराम से देखें एंड एंड इन्जायो लाइफ ओके थाइंको फो आचिंग में वीडियो बाई